ब्रेजन वर्ड का मीनिंग होता है बिल्कुल ही ओपन, बिल्कुल ही बोल्ड, एकदम शेमलेस। उसके लिए हम क्या वर्ड यूज़ करते हैं? उसके लिए जो हम वर्ड यूज़ करते हैं वो होता है ब्रेजन। इसकी टोन कैसी होती है? इसकी टोन होती है नेगेटिव। ये वर्ड किसी की बुराई के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर आप किसी भी चीज़ को ब्रेजन बोल रहे हो, इसका मतलब क्या बोल रहे हो कि उसके अंदर कोई शर्म ही नहीं है, उसने बिल्कुल बोल्ड होके, शेमलेस होके वो एक्शन किया, that is brazen. किसी एक्शन की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? एडजेक्टिव। अगला वर्ड है इंटिमिडेशन। इंटिमिडेशन का मतलब क्या होता है? सबसे पहले तो लास्ट में ION लग रहा है। जिन शब्दों के लास्ट में ION लगता है वो शब्द आपके नाउन होते हैं। इंटिमिडेशन का मतलब होता है किसी को डराना, धमकाना। तो अगर आप किसी को इंटिमिडेट कर रहे हो, इसका मतलब क्या है? उसको आप डरा रहे हो, धमका रहे हो, थ्रेटन कर रहे हो, मीन्स वार्निंग दे रहे हो। क्यों? क्योंकि आप उससे कुछ करवाना चाहते हो, तो आप उसको अपने हिसाब से चलाना चाहते हो, इसलिए आप उसको डरा रहे हो, धमका रहे हो, that is intimidation. Over zealous, zealous word का मीनिंग होता है एनर्जेटिक होना। ओवर का मीनिंग हो गया हद से ज़्यादा, तो ओवर जेलस का मीनिंग क्या हो गया? हद से ज़्यादा एनर्जी होना, हद से ज़्यादा एक्साइटेड होना, आज मैं ऊपर ज़माना है नीचे, वो वाली फीलिंग होना, उसको क्या बोलते हैं? Over zealous. Last में OUS लग रहा है तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? एडजेक्टिव। हैम फिस्टेड का मतलब क्या होता है? हैम फिस्टेड का मतलब होता है जब आप चीज़ें बड़ी ख़राब तरीके से करते हो। तो जब आप लोगों से डील कर रहे हो, जब आप कम्युनिकेट कर रहे हो, बड़ी गंदी तरीके से काम कर रहे हो, आप बहुत ऑकवर्ड और अनस्किल्ड वे में वर्क कर रहे हो, उसको क्या बोलते हैं? हैम फिस्टेड होना। पार्ट ऑफ स्पीच क्या है? पार्ट ऑफ स्पीच है एडजेक्टिव। आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है इम्प्रीमैटुर। इम्प्रीमैटुर वर्ड का मीनिंग क्या होता है? किसी ने परमिशन दे दी तो उस परमिशन को क्या बोलते हैं? उस परमिशन को बोलते हैं इम्प्रीमैटुर। फॉर एग्जाम्पल, कोई इंसान ऑफिशियल था वहाँ का, उसने आपको एक काम, एक प्रोजेक्ट बनाने की परमिशन दे दी, तो वो परमिशन क्या हो गई? वो परमिशन हो गई इम्प्रीमैटुर। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? नाउन। रूटेड मतलब कोई आधार होना किसी चीज़ का। फॉर एग्जाम्पल, मेरी जो वैल्यूज़ हैं वो कहाँ पे रूटेड है? हमारे कल्चर में रूटेड है। तो मेरी वैल्यूज़ का आधार क्या है? मेरा कल्चर है। तो रूटेड मीन्स कहाँ से डेवलप हुई है, आधार क्या है उसका। इसको वैसे वर्ब की तरह भी यूज़ करते हैं, इसको एडजेक्टिव की तरह भी यूज़ करते हैं, क्योंकि ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है। एम्बॉडी करना, इसका मतलब क्या? कोई क्वालिटी, कोई आइडिया को रिप्रेजेंट करना, किसी चीज़ का एक तरीके से साइन होना, किसी चीज़ का एक रूप होना, उसको हम क्या बोलते हैं? एम्बॉडी करना। एक्शन की बात कर रहे हैं, part of speech is verb. Strife, इसके ऊपर डबल स्टार मार्क करो, इंपॉर्टेंट वर्ड है। स्ट्राइफ का मीनिंग क्या होता है? वही कि आपने कुछ और चाहते हो, सामने वाला कुछ और चाहता है, बात कुछ बन नहीं रही, तो आप दोनों लड़ाई करके बैठे हुए हो। तो बहुत ही जो वायलेंट डिसएग्रीमेंट होता है, बहुत ही ज़्यादा कलह कलेश जो होते हैं, उसको क्या बोलते हैं? स्ट्राइफ। ये भी क्या है? एक नेगेटिव वर्ड है।
Part of speech क्या हो गया? नाउन। रिपैट्रिएशन, लास्ट में ION लग रहा है, नाउन। रिपैट्रिएशन का मतलब क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल इंडियंस हैं कुछ अमेरिका में चले गए, अमेरिका वालों ने क्या किया कि जाओ अपनी कंट्री वापस जाओ, चलो बस हो गया तुम्हारा यहाँ पे, अब जाओ अपनी कंट्री वापस जाओ, तो इसको क्या बोलते हैं? रिपैट्रिएशन। रिपैट्रिएशन का मतलब क्या होता है? किसी को उसकी कंट्री वापस भेज देना। Part of speech is noun. Protracted, इसके ऊपर डबल स्टार मार्क करो, वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड है प्रोट्रैक्टेड। मीन्स कोई चीज़ जो बहुत लंबे टाइम तक चलती है। कोई चीज़ चलनी तो सिर्फ 3 घंटे चाहिए थी, लेकिन वो चल 5 घंटे रही है, 6 घंटे रही है, 10 घंटे रही है, उसको क्या बोलते हैं? प्रोट्रैक्टेड है, मीन्स बहुत लंबे टाइम तक की है। पार्ट ऑफ स्पीच क्या है? Part of speech is adjective. कुछ फॉरेन ओरिजिन के वर्ड आज यूज़ हुए। पहला वर्ड जो यूज़ हुआ है फॉरेन ओरिजिन का, that is क्या है? वाइड। वाइड का मतलब क्या होता है? वाइड का मतलब होता है देखो। तो इस बुक को देखो, इस पैसेज को देखो, इसका मतलब क्या है? वाइड करो, means refer to it, means see it, that is VIDE। Foreign origin का वर्ड है, वर्ब की तरह यूज़ किया जाता है। फ्रेजल वर्ब है ब्रश असाइड। ब्रश असाइड का मतलब क्या है? ये आपका ब्रश है, यहाँ पे कुछ सामान था, आपने क्या किया, इसको ब्रश असाइड कर दिया, इसको ब्रश असाइड कर दिया, इसका मतलब क्या है? ब्रश से असाइड कर दिया, मतलब इग्नोर कर दिया, मना कर दिया, भाई हम तो नहीं इसे कंसिडर करेंगे, हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, means you ignored it, that is what brush aside. Cast a shadow, किसी चीज़ के ऊपर शैडो डाल देना मतलब क्या है? कुछ अच्छा चल रहा था उसको ख़राब कर देना, that is what cast a shadow. कोई चीज़ अच्छी चल रही थी, किसी ने उसको ख़राब कर दिया, तो उसने अपनी शैडो कास्ट कर दी उस पर। शैडो को एक नेगेटिव वर्ड की तरह माना जाता है। Shadow is generally considered as a negative word. अगला वर्ड है अंडर the edges of. इसका मतलब है किसी की प्रोटेक्शन से, किसी के सपोर्ट से, उसको क्या बोलते हैं? Under the aegis of means with the protection और सपोर्ट ऑफ समवन और समथिंग।